Hello everyone class seventh आप सभी का इंग्लिश का एग्ज़ाम मुझे पता है बहुत बढ़िया गया होगा। जिन बच्चों का अच्छा एग्ज़ाम गया है कमेंट बॉक्स में अभी के अभी लिखो कि आपका एग्ज़ाम कैसा गया है, ठीक है? तो चलिए डिस्कस कर लेते हैं सॉल्यूशन एक बार आप लोगों का। और जिन बच्चों का सेकेंड मार्च को एग्ज़ाम था वो बच्चे अपना सोल्यूशन को चेक करेंगे और जिनका थर्ड मार्च को एग्ज़ाम है, वो एक बार देख लेंगे बेटा किस तरह के क्वेश्चंस आप लोग के एग्ज़ाम में आ रहे हैं। बहुत ईजी पेपर था। मैंने आपके साथ में जो ग्रामर पोर्शन है मतलब जो लेटर ऐसे वगैरह आए हैं, वो इस चैनल पर डाले हुए हैं ऑलरेडी। आप लोगों को आ, मैं लिंक प्रोवाइड कर दूँगी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। आप लोग लेटर ऐसे वहाँ से जो मैंने करवाए थे चैनल पे वो ही आए हुए हैं आपके एग्ज़ाम में तो वहाँ से आप कवर कर लेंगे ठीक है? चलिए स्टार्ट कर लेते हैं पहला question. The panchayat was held in in the evening. यहाँ पर फ़र्स्ट वाले कॉलम में आएगा आपका फ़र्स्ट वाले ब्लैंक में आएगा इवनिंग और सेकंड वाले में आएगा बनियाइन ठीक है? नेक्स्ट नेक्स्ट है आपका। बोल रहे हैं the panch no neither dash nor dash तो फ्रेंड ना ही पंच जो है किसी का मित्र होता है और ना ही किसी का क्या होता है बेटा, शत्रु होता है फ्रेंड और इनिमी ठीक है? Who was nominated as head panch and by whom तो अलगू चौधरी को चुना गया था हेड पंच और किसने चुना था बेटा? ओल्ड लेडी ने, ठीक है? उसके बाद dash said that the voice of the panch is the voice of dash तो किसने बोला बेटा? तो Jumman said the voice of the panch is the voice of the god देखो, ये आपको लर्न नहीं करना था। आपके पास सिंपल एक पैराग्राफ दिया था ना, इसमें से आपको आइडेंटिफाई करके इसके आंसर्स देने होते हैं, ठीक है? तो यहाँ से नेक्स्ट लिखा है the synonym of the word announce are तो ये आपको पता होना चाहिए अनाउंस का सिनोनियम्स क्या होता है? सिनोनियम्स होते हैं बेटा सिमिलर वर्ड और एंटोनियम्स होते हैं अपोजिट वर्ड ठीक है? तो सिनोनियम्स क्या है? सिमिलर वर्ड तो अनाउंस का होता है डिक्लेयर और नोटिफाई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो question number two what were the name of both the friend तो यहाँ पे लिखा है ना once there were two friend Rohan and Jitesh तो यहाँ पे नेम क्या आएगा आपका? Jitesh and Rohan. Next question देखो both the friends were dash and dash दोनों फ्रेंड कैसे थे बेटा? ऑनेस्ट और intelligent the trees were dash with dash तो यहाँ पे क्या आएगा? टॉल लीफ ब्रांचेस तो यहाँ पे क्या आएगा? Tall leaf branches leafy branches okay on seeing the on seeing dash both the friends become monkey आएगा ऑन सीइंग मंकी ठीक है? मंकी को देखकर दोनों फ्रेंड क्या हो गए? डर गए। अफ्रेड का मतलब होता है डरना। तो यहाँ पे क्या आएगा? Afraid by their dash they get get rid of तो यहाँ पे क्या आएगा? By their intelligence by their intelligence they get they get rid of monkey तो यहाँ पे क्या आएगा? आपका जो डी ऑप्शन है वो बिल्कुल सही है। अच्छा देखिए ये जो मैंने ये जो आपका जो एप्लीकेशन आया था चेंज ऑफ़ सेक्शन के ऊपर, ये ऑलरेडी अपलोडेड है बेटा वीडियो चैनल पे आप लोग देख सकते हैं। और उसके अलावा भी मैंने बहुत सारे मतलब जो आपके एग्ज़ाम के स्लेब जो आपका सिलेबस है ना, जो आपको दिया हुआ था उसमें लेटर और ऐसे जो भी आपके सिलेबस का पार्ट है वो मैंने आप, आपके साथ डिस्कस किया हुआ है, एक बार देख लेना उसको। और वाले पार्ट में माय मदर के ऊपर आया था, I hope आप लोगों ने बहुत बढ़िया बढ़िया लाइन अपनी मम्मी के ऊपर लिखी होंगी। और उसके बाद में नेक्स्ट आपके पास में स्टोरी राइटिंग दिया था पोर्शन, ये आपको इस तरह से स्टोरी राइटिंग आएगा, आपको कुछ वर्ड्स दे दिए होंगे यहाँ पे, वर्ड्स और कुछ सेंटेंसेस, ठीक है, उनको यूज़ करके आपको स्टोरी बनानी है, इनका यूज़ करके। और एक आपको पिक्चर दे रखी है, इसके बेस पे आपको स्टोरी बनानी है। और ये आपको तो पता है, ये आपने स्टोरी पढ़ी होगी, ये कौन कौन है, देवता है, और ये कौन है, लकड़हारा। याद है छोटे पढ़ा हमने, तो देवता जो है वो तीन कुल्हाड़ी निकाल के लेकर आते हैं, सिल्वर गोल्ड है ना, उसके बाद आयरन की कुल्हाड़ी को ले लेता है, बड़ा ईमानदार लकड़हारा होता है, ठीक है। तो वही वाली स्टोरी आ रखी है। Next I have a little dog, यहाँ पे ए आएगा। I go for a walk daily, यहाँ पर भी ए आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, they give me many books, तो यहाँ पे क्या आएगा, many. And Abhigya is an honest girl, तो यहाँ पे क्या आएगा बेटा, एन आएगा, ठीक है। Rohan dash a delicious cake yesterday, तो यहाँ पे क्या आएगा, कुकड आएगा। क्यों कुकड आएगा, इसका रीज़न है यस्टरडे बोल रहे हैं ना, तो यहाँ पे वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी। नेक्स्ट आपको पता है, आपको पॉजिटिव कंपैरेटिव और सुपरलेटिव डिग्री तो पता ही है, हॉट हॉटर हॉटेस्ट होता है, slow slower slowest, much more most, good better best and long longer longest, ठीक है। ये बहुत आसान से आ रखे थे आपके एग्जाम में। अब देखिए यहाँ पे देखो आपको अपोजिट वर्ड जो है वो मैच करना है। ए हैवी बोट, तो हैवी का अपोजिट क्या होता है, लाइट। हैवी का हल्का, मतलब हल्का, भारी का क्या होगा, हल्का। फेक न्यूज़ का आ जाएगा ट्रू न्यूज़, न्यूज़ फेक क्या होती है, जो फॉल्स न्यूज़ होती है, ठीक है। स्मार्ट बॉय का हो जाएगा stupid boy, and bad experience का हो जाएगा गुड एक्सपीरियंस। तो यहाँ पे क्या क्या मैच कर देंगे हम, good. Next Ram and Shyam were always dash together, तो राम एंड श्याम यहाँ पे प्ले आएगा, because ये जो सेंटेंस है वो प्रेजेंट इनडेफिनेट टेंस का सेंटेंस है, और क्योंकि यहाँ पे दो लोग हैं तो हम सिर्फ प्ले यूज़ करेंगे, अगर सिंगुलर होता तो ऐसे ही एस लगाते, ठीक है, तो यहाँ पे सिर्फ प्ले आएगा। उसके बाद he has just completed his work, अब देखो ये <clears throat> यहाँ पे क्या आएगा, कंप्लीट की थर्ड फॉर्म, यानी वर्ब की थर्ड फॉर्म कंप्लीटेड होती है। अब यहाँ देखो ये क्या है, ये है प्रेजेंट कॉन्टीन्यूस टेंस, टेंस है आपका, इज एम आर आता है प्रेजेंट कॉन्टीन्यूस में, तो बर्ड्स लिखा है तो आर आएगा, ठीक है। और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है प्रेजेंट कॉन्टीन्यूस में, याद है आप सबको ना, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस क्या आती है बेटा, वर्ब की first form plus I N G, verb की first form plus I N G ये आता है। तो यहाँ पे क्या आएगा, are flying. I dash a movie yesterday, तो यस्टरडे लिखा है ना, तो यहाँ पे वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी। तो वर्ब की थर्ड फॉर्म क्या होती है, वॉच का वॉच जाएगा, ठीक है। Next question, what was every householder talking about, हर एक व्यक्ति किसके बारे में बात कर रहा था, ये आपकी स्टोरी है Gopal and the hills of fish. एक बात और, आप सभी जो भी प्रिपेयर कर रहे हैं एग्जाम के, कल वाले एग्जाम के लिए फोकस करिए बेटा, जो मिड टर्म एग्जाम के बाद जो चैप्टर्स आए हैं उनमें से बहुत सारे क्वेश्चंस आ रहे हैं। तो जो फर्स्ट टर्म वाला आपका जो, जो मिड टर्म के पहले वाला जो सिलेबस है उसको भी करेंगे, ऑब्वियसली उसको भी करेंगे, लेकिन थोड़ा जो मिड टर्म के बाद वाले चैप्टर्स हैं उन पर ज़्यादा ध्यान देना है आपको, ठीक है। तो यही इसलिए लिखा हुआ है the house was What was the every house talking about? तो talk about the hilsa fish, ठीक है। The price of hilsa fish has down today. उसके बाद the courtier were not talking about hilsa fish, तो ये लिखा है कि जो कर्टियर हैं, दरबारी जो हैं, वो हिल्सा फिश के बारे में बात नहीं कर रहे थे। तो ये वाली स्टेटमेंट क्या है, रॉन्ग है, तो फॉल्स आएगा यहाँ पे, क्योंकि हर कोई व्यक्ति जो है वो हिल्सा फिश के बारे में बात कर रहा है। एक बात और, आपके एग्ज़ाम में जितनी भी पोएम्स आ रही हैं और जो भी बेटा आपके एग्ज़ाम में चैप्टर्स आ रहे हैं, उनके पोएम्स और राइटर के नेम आपको लर्न करके जाना है, ठीक है, क्योंकि इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। नेम द, देखो पूछ रखा है name the poem and the poet of the given stanza. तो ये पोएम का नाम क्या है बेटा, ट्री, एंड शर्ले सेले बेरर जो है वो कौन है, आपके पोइट का नेम है। ट्री गिव अस, ट्रीज हमें क्या देते हैं बेटा उड़ने के लिए, मतलब ब्लो है लिखा है ना यहाँ पर, तो विंड, विंड के, विंड की हेल्प से ब्लो होती है ये चीज़ें। Trees are, trees are to make tree houses in, इसका मीनिंग पूछा है आपसे। तो ट्रीज़ के ऊपर क्या होते हैं, बहुत सारे घर होते हैं, जिनके पर, जो पशु पक्षी होते हैं वो उनके ऊपर रहते हैं ना। तो यहाँ पे लिखेंगे a small shelter built in a tree, तो ये आ जाएगा आपका डी ऑप्शन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बोल रहे थे कि what were the three question that the king wanted to know. जो राजा था वो कौन से तीन क्वेश्चन जो है उनके आंसर जानना चाहता था। तो ये फर्स्ट टर्म का सिलेबस से पूछा गया था। तो what is the right time to begin, begin everything, पहला क्वेश्चन है। What are the right people to listen to and what is the most important things to do, ठीक है, क्या काम है उसे करना चाहिए। तो ये क्वेश्चन, ये जो पहला क्वेश्चन है वो सिर्फ फर्स्ट टर्म से आया है, बाकी सारे सेकंड टर्म से ही हैं। Why did the king want to want no more talk about hilsa fish. जो, जो किंग था बेटा वो हिल्सा फिश, वो, वो क्यों नहीं चाहता था कि कोई भी इंसान जो है वो हिल्सा फिश के बारे में बात करे। तो he was getting annoyed with all the talk about hilsa fish, ठीक है। What three things did Gopal do before going to buy hilsa fish. Gopal ने क्या ऐसी तीन चीज़ें की जब वो हिल्सा फिश को लेने गया था। तो he shaved off half half of his beard, उसने अपनी बियर्ड को हाफ शेव कर लिया। He smeared ash on his body, उसने अपनी पूरी बॉडी पे राख जो है वो लगा ली। He wore rags and worn out clothes, तो ये आप रीज़न लिखेंगे। उसके बाद में पूछ रहे हैं what does don't drag your feet suggest. Don't drag का मतलब होता है घिसट के पैरों को नहीं चलना है। तो इसका इसका क्या सजेस्ट करता है बेटा, क्योंकि जो ड्रैगिंग होती है फीट को जो जो ड्रैग करके बच्चे चलते हैं, it's a bit, it's a bad manner, ठीक है। तो ये लिखकर आएंगे आप। नेक्स्ट बोल रहे हैं what messages does the poem tree convey. तो, तो जो ट्री पोएम है वो क्या मैसेज कन्वे कर रही है। तो tree play a vital role in the environment. जो पेड़ होते हैं बेटा वो बहुत अहम रोल प्ले करते हैं एनवायरनमेंट में। With without tree there will be no life. बिना ट्री के बेटा हम लाइफ को क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं, नहीं ना, क्योंकि ट्री जो होते हैं वो हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। So hence we should prevent them, इसलिए हमें हमें उन्हें बचाना भी है और ग्रो करने हैं जितने हमसे ट्री ग्रो हो सकते हैं, ठीक है। तो I hope आप सभी को जो ये चैप्टर, ये जो मतलब आपका पेपर है वो समझ में आ गया होगा, ठीक है। आप लोग अपने सोल्यूशन मैच कर लेना सभी के सभी, और जिनका कल एग्ज़ाम है उनके लिए all the best. Thank you.